गुड इवनिंग दोस्तों, मैं अभी आप सभी का वार्म वेलकम करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल stock experts पर। दोस्तों, आज से फिर से एक बार हम यूट्यूब वीडियोस की शुरुआत कर रहे हैं, जहां हम कवर करने वाले हैं मार्केट के डेली मूवमेंट्स पर। मार्केट में दोस्तों आए दिन काफ़ी सारी कॉम्प्लेक्स न्यूज़ आती रहती हैं और अपने इंडिया को दोस्तों हम अपने रिटेलर इन्वेस्टर्स को काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल बनाने के लिए, उन्हें इजी लैंग्वेज में स्टॉक्स के बारे में समझाने के लिए आज से फिर से एक बार यूट्यूब वीडियोस की शुरुआत कर रहे हैं। सो इसमें आप हमारा साथ ज़रूर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। उससे पहले दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी छोटा रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम हमने सिक्स मंथ पहले एक वीडियो बनाया था और अब एक बार फिर से दोस्तों हम यूट्यूब वीडियोस की शुरुआत कर रहे हैं। यहाँ पे हमें फाइनेंशियल सेक्टर में दोस्तों अपनी नॉलेज को भी बढ़ाना है, साथ ही साथ अपने रिटेल इन्वेस्टर्स को काफ़ी इजी लैंग्वेज में स्टॉक्स मार्केट के बारे में बताना है। सो इसीलिए आज से ये वीडियो की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे एनएसई और बीएसई की, जो कि आज के दिन दोस्तों दोनों ही रेड में हमें देखने मिला है। लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास दोनों ही गिरा है। सबसे पहले बात करेंगे हम दोस्तों एनएसई की। तो यहाँ एनएसई के अगर हम हालात देखें दोस्तों तो 1.32% के साथ ये नीचे गिरा है 245 पॉइंट के साथ, जिसमें अगर हम देखें तो 50 आउट ऑफ 45 स्टॉक्स नीचे रेड में रहे हैं और 5 एडवांस यानी कि दोस्तों 5 ग्रीन कलर के स्टॉक्स में रहे हैं, यानी कि उसमें हमें बढ़त देखने मिली है। सिंपल सी बात है। यहाँ पे अगर हम Britannia, Hero MotoCorp, NTPC, SBI life और सन फार्मा की बात करें तो यही पांच लकी स्टॉक्स रहे हैं जो कि आज के दिन हमें ग्रीन में देखने मिले। इन्हें छोड़ के दोस्तों 45 स्टॉक्स जो हैं वो सभी हमें रेड में देखने मिले हैं। सेम अगर हम बीएसई की भी बात करें यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, तो इसमें हमें 1.40% यानी कि 878 पॉइंट लगभग दोस्तों 900 पॉइंट के आसपास हमें नीचे देखने मिल रहा है बीएसई, जिसमें सन फार्मा और एनटीपीसी दोस्तों दो ऐसे स्टॉक्स रहे हैं जो कि लकीली ग्रीन में आ गए, बाकी सभी हमें यहाँ पे रेड में देखने मिले हैं। सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो आईटी सेक्टर पर यहाँ पर असर हुआ है, जिसमें इन्फोसिस और टेक महिंद्रा दोस्तों लगभग तीन परसेंट और चार परसेंट के आसपास नीचे गिरे हैं। इसके पीछे दोस्तों अगर हम आपको एक सिंपल सा कारण बताएं तो यहाँ पे कल ही के दिन अगर हम देखें तो फेड यानी कि दोस्तों जो फेडरल गवर्नमेंट है यूएस की, उन्होंने टैक्स रेट्स को हाइक किया है। यहाँ पे रेट्स हाइक हुए हैं, जो वहाँ पे दोस्तों टैक्सेस होते हैं उसे हाइक किया गया है और इसी की वजह से दोस्तों अगर हम देखें तो इसका सीधा असर हमारे स्टॉक मार्केट पर भी देखने मिला है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम मनी कंट्रोल के इस न्यूज़ आर्टिकल को कवर करें तो देखिए आप, taking stocks Sensex tanks 779%, Nifty settles near 18,400 post Fed rate hike.
दोस्तों यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट यानी कि यूएस की दोस्तों जो मेन बैंक है, जैसे हमारी आरबीआई है, उन्होंने अपना रेट हाइक किया है, टैक्स रेट हाइक किया है। ये भी लगभग 50 बेसिस पॉइंट के आसपास हुआ है, यानी कि 0.5 प्रतिशत के आसपास। और लगभग दोस्तों अगर हम देखें तो पिछले तीन चार महीनों से फेडरल गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा अपने टैक्सेस को हाई करते जा रहे हैं। इसके पीछे रीज़न है दोस्तों यूएस में जो इन्फ्लेशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है और इसे दोस्तों नीचे लाने की कोशिश में फ़ेड अपना दोस्तों टैक्स रेट्स को हाइक कर रहा है। तो इसका दोस्तों हमें डायरेक्ट असर हमारे stock market पर भी देखने मिलता है और काफ़ी ज़्यादा अगर हम यहाँ पे देखें दोस्तों तो fed rate hike की वजह से अगले साल रिसेशन के भी चांसेस बढ़ जाते हैं। सो, इसीलिए दोस्तों अगर हम देखें तो जो हमारी टेक इंडस्ट्री है, जो आईटी इंडस्ट्री है, वो यूएस पर काफ़ी ज़्यादा दोस्तों डिपेंड करती है क्योंकि वहाँ से काफ़ी ज़्यादा बिजनेस जनरेट होता है। सो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, अगर यूएस में इन्फ्लेशन आएगा, यहाँ पे रिसेशन आएगा यूएस में, तो उसका असर दोस्तों हमें कुछ ना कुछ तो इंडिया के stock market और इंडियन आईटी कंपनीज़ पर भी देखने ज़रूर मिलेगा। बाकी पर्सनली दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो यूएस में रिसेशन आने की संभावनाएं काफ़ी बढ़ चुकी हैं इस टैक्स रेट्स के हाइक के साथ। बट अगर हम देखें दोस्तों तो इसे फिर भी टाला जा सकता है, लेकिन उसके लिए यूएस गवर्नमेंट को वर्क करना पड़ेगा। बाकी दोस्तों अगर हम मार्केट से रिलेटेड डीप न्यूज़ एनालिसिस की बात करें तो उसे हम दोस्तों अपने आने वाले वीडियोस में ज़रूर कवर करेंगे। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। ये एक छोटा सा वीडियो था, शॉर्ट इन्फॉर्मेशनल वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल के वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।